हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सेकेंड सितंबर से लेकर एट्थ सितंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो टैरो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे-मोटे कॉन्फ्लिक्ट्स, छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं। सबसे पहली चीज़, इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि मैंने बहुत जोर देकर कहा छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले, और ये छोटे-मोटे इश्यूज मसले हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं, इनके बगैर ज़िंदगी ना पॉसिबल नहीं है। और देखिए रीज़न इन इश्यूज़ मसलों के लिए सब एरीज़ के लिए डिफ़र करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम कर रहे हैं, आपके लिए काम कर रहे हैं, उनके साथ आपके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि उनके साथ आर्ग्यूमेंट हो रही है और देखिए छोटी-मोटी आर्ग्यूमेंट ही ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है जो भी आप कर रहे हैं उसी से रिलेटेड आपको एक बहुत स्मूथ ईजी गोइंग नहीं मिलती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि ये कॉन्फ्लिक्ट, ये दुविधा सिर्फ और सिर्फ आपके मन में है, यानी कि मन में किसी चीज़ को लेकर आप थोड़ा सा उलझ रहे हैं, थोड़ा सा एक you know बहुत सारे थॉट्स रहते हुए दिख रहे हैं। कहीं ये कार्ड कॉम्पिटिटिव स्पिरिट की भी बात करता है, तो कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि बहुत ज़बरदस्त एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट आप महसूस कर रहे हैं और इसी कॉम्पिटिटिव स्पिरिट के साथ आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी, ये कॉम्पिटिटिव स्पिरिट अगर हेल्दी हो तो हमें ग्रो करने में हेल्प करती है, प्रोग्रेस लाने में हेल्प करती है, लेकिन जब ये अनहेल्दी होती है, अनहेल्दी होती है तो हमें परेशान करती है। तो अगर आप भी कुछ ऐसा ही पाएँ, पाएँ तो परेशान ना हो, बल्कि you know pause करके थोड़ा सा चेक करें कि ये हेल्दी कंपटीशन है या अनहेल्दी है। हेल्दी है तो कोई बात नहीं, अनहेल्दी है तो इसको you know again check करके करेक्ट करें। अदरवाइज कोई भी बड़ा इशू, कोई भी बड़ा मसला नहीं रहता हुआ दिख रहा है। बट येस अगेन छोटे मोटे इश्यूज, माइनर चीज़ें आपको थोड़ा सा परेशान कर सकती हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। सबसे पहली चीज़ देखिए यहाँ पर क्वीन है। क्वीन कहीं फीमेल एनर्जीज की बात करती है, तो कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कोई फीमेल है जो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, लॉजिकल हैं, माइंड से चीज़ों को डील करती हैं, उनकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव एनर्जीज आपके लिए हैं। या फिर कोई फीमेल आपको बहुत ज़्यादा लॉजिकली चीज़ों को डील करने के लिए कह रही हैं, एडवाइस कर रही हैं।
आपके लिए क्लैरिटी लाती हुई दिख रही हैं। और देखिए दोनों ही सिनेरियो में कहीं उनकी तरफ से एक सपोर्टिव एनर्जीज रह रही हैं। और अगर कोई फीमेल नहीं है तो आप ही हो सकते हैं, और अगर आप हैं तो एरीज आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है बहुत सारे एरीज के लिए बहुत जस्टिफाइड रीजंस हों, यानी कि पीछे आप बहुत इमोशनल हो रहे थे, सेंटिमेंटल हो रहे थे, जिसकी वजह से आप परेशान हुए और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब चीज़ों को लेकर इमोशनल नहीं होना। या लिटरली हो सकता है कि कुछ एरीज खुद को कह रहे हों भाई इमोशनल फूल नहीं बनना है। और यस देखिए जो भी चीज़ें आपको कंफ्यूज कर रही थी पीछे, आप उन्हीं को लेकर एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप कॉर्ड कटिंग किसी के साथ कर रहे हैं, स्पेशली you know जिनके साथ पीछे बहुत एक अटैचमेंट महसूस कर रहे थे। ऑब्वियसली ये सब एरीज के लिए नहीं रहेगा, बट कुछ एरीज के लिए रह सकता है। ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी आपका कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है, थोड़ा सा ब्लंट हो सकता है और बहुत ही क्लैरिटी के साथ आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए हेल्पलेस एंड होपलेस का कार्ड है। अब देखिए इन वर्ड्स को सुन के प्लीज़ परेशान ना हो, क्योंकि ये जो हेल्पलेस और होपलेस वाली एनर्जीज होती है ना, ये हमारे ही थॉट्स की वजह से होती हैं। एक्सटर्नल फ्रंट में कोई भी चीज़ इतनी बड़ी नहीं होती है। I know at times बहुत ही प्रॉब्लमेटिक चीज़ें होती हैं, बट वीकली में छोटी मोटी चीज़ें ज़्यादा कार्ड्स बता रहे होते हैं। तो फिर से कहूँगी इतनी बड़ी कोई चीज़ मुझे नहीं लगता कि सब एरीज के लिए होगी। इक्का दुक्का की अगेन कहूँगी बात अलग है कि भाई आप हेल्पलेस होपलेस महसूस करें। ये जो इनर चैटर कंटिन्यूसली हमारे मन में चलती रहती है, ये बहुत कुछ हमारी लाइफ में डिटरमिन करती है। एक्सटर्नल फ्रंट में थोड़ा सा भी हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं हुई और फिर जो उसके बाद मन में हम एक वर्स्ट आउटकम इमेजिन करते हैं और उसको रियल मान के खुद को परेशान करते हैं, खुद को टॉर्चर करते हैं, उसकी वजह से ज़्यादा हम हेल्पलेस और होपलेस महसूस करते हैं। और अगर ऐसा कुछ आप भी एरीज पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। नटशेल में अपने थॉट्स की चेकिंग करें। इनफैक्ट मैं कहूँगी जो सेल्फ टॉक चल रही है आपके मन में कॉन्टिन्यूसली, उसको आप ऑब्जर्व करें, ज़रा सा भी देखें कि नेगेटिव थॉट्स हैं या फिर ऐसी सेल्फ टॉक है जिसकी वजह से आप हेल्पलेस होपलेस महसूस कर रहे हैं, उसको तुरंत चेक करके करेक्ट करें। और अगर ऐसा करेंगे ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा, क्योंकि देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए कोई भी मेजर नेगेटिव या फिर you know troublesome cards नहीं हैं।
Five of wands minor conflicts यानी कि बहुत ही छोटे मोटे इश्यूज की बात करता है और क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड तो बहुत क्लैरिटी से चीज़ों को डील करने की बात करता है। हालांकि सोर्ड का कार्ड है तो माइनर चैलेंजेस पर्सनल फ्रंट में भी रह सकते हैं, बट इतने बड़े नहीं जितने कि जिनको आप डील ना कर पाएँ या फिर जिनकी वजह से आप परेशान हो या जिनकी वजह से आप हेल्पलेस और होपलेस महसूस करें। तो ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि अगर you know helpless और होपलेस इस वीक आप महसूस कर रहे हैं, वो आपकी नेगेटिव सेल्फ टॉक हो सकती है या फिर आप माइंड में चीज़ों को बड़ा बना रहे हैं या फिर जो भी हो रहा है उसको लेकर आप कहीं एक वर्स्ट आउटकम इमेजिन कर रहे हैं फ्यूचर के लिए। और फिर से देखिए इन्हीं सब चीज़ों को चेक करके करेक्ट करेंगे तो इस वीक को भी आप ठीक कर पाएंगे। एंड astrology से आप लोगों के लिए वीनस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, कि एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में रिलेशनशिप्स आपके लिए अहम रह सकते हैं और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पास्ट से कोई इंसान, कोई चीज़ आपकी करंट लाइफ में आ रही है या फिर पास्ट की किसी चीज़, इवेंट को आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और देखिए अगर रिलेशनशिप्स की बात करें तो हो सकता है जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ या तो आपका बॉन्ड स्ट्रांग हो रहा है या फिर कैसे बॉन्ड स्ट्रांग हो आप उस पर फोकस कर रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पास्ट के किसी इंसान के साथ इस वीक आप डिनर पे जा रहे हैं या फिर आपकी मीटिंग हो रही है और कहीं रेस्टोरेंट में या खाने पीने वाली जगह में हो रही है जहाँ पर आप थोड़ा सा फन मज़ा मस्ती भी कर रहे हैं, पुरानी बातों को भी याद कर रहे हैं, एक दूसरे से कनेक्ट भी कर रहे हैं और साथ ही साथ काम भी कर रहे हैं। तो देखिए six of cups is a beautiful card जो कहीं फिर से मैं कहूँगी एक नॉस्टैल्जिक एनर्जीज की भी बात करता है और कुछ के लिए कुछ ऐसा भी रह सकता है। और यहाँ पर देखिए क्योंकि ये प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है तो हो सकता है पास्ट की ऑर्गेनाइजेशन या फिर पास्ट की ऑर्गेनाइजेशन में कोई आपके कुलीग थे, आप उनको रेफ़र कर रहे हैं, वो आपको रेफ़र कर रहे हैं या किसी भी रीज़न की वजह से कनेक्ट कर रहे हैं, पुरानी बातें याद आ रही हैं। या फिर से मैं कहूँगी जो लोग अभी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में काम करते हैं उनके साथ आपकी ज़्यादा बातचीत हो रही है, ज़्यादा कनेक्शन बन रहा है, ज़्यादा आप कनेक्ट कर रहे हैं। और देखिए कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहते हुए दिख रहे हैं।
कहीं ईटिंग ड्रिंकिंग भी किसी लेवल पे रहती हुई दिख रही है। कितनी बारी होता है ना, कोई इवेंट होता है जिसमें खाना पीना भी होता है या फिर you know fun मज़ा मस्ती भी होती है, तो इस तरीके की भी चीज़ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती है। ऑल इन ऑल ठीक ठाक आपका प्रोफेशनल फ्रंट रहता हुआ दिख रहा है। पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए कप्स के कार्ड्स हैं, यानी कि दोनों ही फ्रंट्स में रिलेशनशिप्स, love, प्यार, मोहब्बत, रिलेशनशिप्स में जो एक बॉन्डिंग होती है वो अहम रह रही है या फिर इस पे फोकस रह रहा है। अब पर्सनल फ्रंट की बात करें तो हो सकता है कोई इंसान है जो बहुत आपकी love कर, आपकी केयर कर रहे हैं, अपना love आपके लिए एक्सप्रेस कर रहे हैं, या फिर आप ऐसा उनके लिए महसूस कर रहे हैं और आप अपनी फीलिंग्स, love उनको एक्सप्रेस कर रहे हैं। और ओवरऑल फिर से कहूँगी पर्सनल फ्रंट में भी रिलेशनशिप्स पे ज़्यादा फोकस रहता हुआ दिख रहा है। अपने लव्ड वंस के साथ ज़्यादा इंटरेक्शंस आप करते हुए दिख रहे हैं, ज़्यादा you know connect करते हुए दिख रहे हैं। And eating drinking merry making भी आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकती है। बहुत ओवरऑल ही एक कोऑपरेटिव, एक बहुत you know मिलनसार वाली एनर्जीज दोनों ही फ्रंट्स के लिए रहते हुए दिख रही हैं। तो ओवरऑल ये वीक आपका ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड फिर से मैं कहूँगी इमोशंस, फीलिंग्स, love, प्यार, मोहब्बत, रिलेशनशिप्स, इसी के अराउंड ये हफ्ता आपका जाता हुआ दिख रहा है। फिर चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए अवेटिंग रिजल्ट्स का कार्ड है। तो कोई भी काम आप इस वीक कर रहे हैं तुरंत उसके रिजल्ट को ना एक्सपेक्ट करें। मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमारे साथ ऐसा ही होता है। देखिए Taurus, मैं आपकी बात नहीं कर रही हूँ, ये ह्यूमन माइंड है। हमें लगता है कि फटाफट हमें रिजल्ट्स मिल जाएं, ये जो वेट करना पड़ता है ना रिजल्ट्स के लिए, ये बड़ा हमें परेशान करता है। तो इस वीक खास आप लोगों के लिए गाइडेंस है कि जो भी आप कर रहे हैं, एज सिंपल एज किसी अपने you know loved one के साथ आप कनेक्ट कर रहे हैं, या अगर आपने अपनी फीलिंग्स उनके साथ एक्सप्रेस करी और उन्होंने नहीं रेसिप्रोकेट किया तो आप परेशान ना हो, क्योंकि जो भी आप इस वीक कर रहे हैं उसका रिजल्ट, उसका आउटकम आपको थोड़े टाइम बाद मिलेगा। अभी हो सकता है कि इस वीक ना मिले। एंड astrology से आप लोगों के लिए Capricorn साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है four of wands. Four of wands का कार्ड टैरो में कहीं पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है। तो इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं और ये जनरल रीडिंग है तो ये पॉजिटिव चेंजेस या फिर किसी भी तरीके के चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप अपने काम करने के तरीके को चेंज कर रहे हैं, बट यहाँ पर देखिए फिजिकल लेवल पे चेंजेस मुझे इनफैक्ट ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। जैसे कि जॉब चेंज या तो आप कर रहे हैं या फिर आपके मन में सोच आ रही है या you know team change हो रही है, प्रोजेक्ट चेंज हो रहा है और कहीं जो भी हो रहा है एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। बहुत हाई एनर्जी लेवल्स में आप रहते हुए दिख रहे हैं। टुगेदरनेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है, या फिर ये भी हो सकता है कि किसी के साथ मिलकर आप कोई प्रोजेक्ट या फिर कोई भी काम कर रहे हैं जो कि बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट आपको दे रहा है। तो ओवरऑल प्रोफेशनल फ्रंट इस वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट अगर किसी भी चीज़ पे आप अकेले काम करने की सोच रहे हैं तो फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि किसी का है, किसी की हेल्प लें, किसी से सपोर्ट लें, इससे आप अपने काम को और बेहतर तरीके से कर पाएंगे। या फिर you know कोई आपको हेल्प करने के लिए रेडी है तो आप रेजिस्ट ना करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं you know छोटे मोटे चैलेंजेस की बात करता है। अब देखिए चैलेंजेस, प्रॉब्लम सुन के हम सब लोग बड़ा घबरा जाते हैं, बट इनसे घबराना नहीं है क्योंकि ये तो पार्ट एंड पार्सल है लाइफ के, इनके बगैर लाइफ ही पॉसिबल नहीं है। बट अगर हमें लगे कि हाँ भाई छोटे मोटे चैलेंजेस हो सकते हैं, हम मेंटली खुद को प्रिपेयर कर लें, इमोशनली और स्ट्रांग बन जाएं, और जब ऐसी एनर्जीज़ में हम होते हैं तो यकीन मानिए ये जो छोटे मोटे चैलेंजेस होते हैं ना, ये हमारा कुछ भी नहीं कर पाते हैं। तो पर्सनल फ्रंट की स्पेसिफिकली बात करें, एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि इस वीक हो सकता है कि इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग हैं और आप बहुत लॉजिकली, बहुत माइंड से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी महसूस करें तो यहाँ पर एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है आप बिल्कुल सही ट्रैक में हैं। इस वीक पर्सनल फ्रंट में इसी तरीके की एनर्जीज रखने की ज़रूरत है। अगर आप इमोशनल हो गए, सेंटिमेंटल हो गए तो फिर आप परेशान हो सकते हैं, क्योंकि देखिए ये इमोशंस, ये फीलिंग्स बहुत ज़रूरी होती हैं क्योंकि हम ह्यूमंस हैं। इनफैक्ट यही चीज़ें हमें ह्यूमन भी बनाती हैं, बट जब ये ओवर हो जाती हैं ये हमारे सोचने समझने की शक्ति को क्लाउड करती हैं और फिर हम सही डिसीजंस नहीं ले पाते हैं। तो हार्ट और माइंड का बैलेंस बहुत ज़रूरी होता है। एंड एट टाइम्स सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि हम बहुत ही लॉजिकली उनको अप्रोच करें। और अगेन देखिए इस तरीके की एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं और अगर नहीं है तो इस तरीके से ज़रूर चीज़ों को डील करें, क्योंकि देखिए एस ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो सोर्ड ज़रूर चैलेंज को रिप्रेजेंट करती है, लेकिन इसी सोर्ड के ऊपर क्राउन भी है और क्राउन कहीं विक्ट्री को रिप्रेजेंट करता है। तो ये चैलेंजेस को अगर आपने you know गिव अप नहीं किया और will power determination के साथ फेस किया, डील किया, तो डेफिनेटली आपकी विक्ट्री भी होगी। By the end of the week आपको ऐसे लग सकता है कि येस, you know, इतना भी कुछ इशू नहीं था जितना स्टार्टिंग में आपको लग रहा था। और देखिए, जब किसी भी चैलेंज को हम ओवरकम करते हैं ना, तो बड़ी एक अच्छी सी फीलिंग होती है, हमें बड़ा एक कॉन्फिडेंस आता है खुद पे, येस हम इस चीज़ को डील कर सकते हैं, अब तो किसी भी चीज़ को डील कर लेंगे। तो फिर से कहूँगी, इसी एनर्जी में रहें ताकि एंड ऑफ द वीक आप बहुत अच्छा फील करें। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फीलिंग अलोन का कार्ड है। देखिए, मैंने अभी आपको कहा प्रोफेशनल फ्रंट में अगर आप अकेले काम करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर चाह रहे हैं, आपको हेल्प सपोर्ट मिल रहा है, आप उसको रेजिस्ट कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, तो ऐसा ना करें, क्योंकि यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं you know टुगेदरनेस या फिर टीम वर्क की बात करता है। और अगर पर्सनल फ्रंट में एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं तो देखिए कभी-कभी ये ज़रूरी भी होता है, क्योंकि जब हम अकेले होते हैं एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज होती हैं, जो भी इशू मसला होता है उसका हमें एक बेटर अंडरस्टैंडिंग आती है, एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव मिलता है। तो इस वीक इस चीज़ से आप स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में ना घबराएं। एंड astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आप कितना इस चीज़ से रेजोनेट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ पेंटिकल्स। और देखिए ये कार्ड देख के सबसे पहले मुझे अक्षय कुमार का गाना याद आ गया, क्यों पैसा पैसा करती है पैसे की लगा दूं ढेरी। ये पेंटिकल्स का कार्ड है और मनी की बात करता है और कहीं इसी तरीके की एनर्जीज की भी बात करता है। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो पैसे की ढेरी तो नहीं हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बट येस इसी से ही रिलेटेड एक शुरुआत हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि एसेस कहीं नई बिगनिंग की भी बात करती हैं। तो ओवरऑल के लिए ये week specifically professional front money पैसे से रिलेटेड काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर you know आप स्टक महसूस कर रहे थे, स्पेशली मनी फाइनेंसेस के मैटर में, इस वीक चीज़ें बेहतर रहती हुई दिख रही हैं। कोई दरवाजे आपको बंद दिख रहे थे वो दरवाजे खुलते हुए दिख रहे हैं। अगर you know पीछे आपको लग रहा था जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें उतना गेन नहीं होगा, तो इस वीक आपको ऐसे लग, लग सकता है कि येस you know जो गेन, जो प्रॉफिट, जो फाइनेंशियल गेन इनफैक्ट मैं कहूँगी आप चाह रहे हैं वो आपको मिल सकता है। आपको इस वीक हो सकता है मिल भी रहा हो। और अगर किसी को उधार दिए हुए थे, पैसे वापस नहीं आ रहे थे, इस वीक आपके उधार पैसे वापस आ सकते हैं। पेमेंट डिले हो रही थी तो आपको पेमेंट मिल सकती है। तो जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं आपको कह रही हूँ। ओवरऑल के लिए फिर से कहूँगी, स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में मनी पैसे से रिलेटेड चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मैजिशियन रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए मैजिशियन कहीं मैनिपुलेटिव एनर्जीज की बात करता है, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है, और क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो कहीं चलाकी और नेगेटिव सेंस में एक चलाकी भी होने की बात करता है। अब फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि आप थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहे हैं चीज़ों को, और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको आपके पर्सनल फ्रंट में कोई मैनिपुलेट कर रहे हैं। दोनों ही सिनेरियो में देखिए सबसे पहली चीज़, अगर आपको लगे कि आपके इंटेंशंस मोटिव्स ठीक नहीं हैं, ज़रूर खुद को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि इन एनर्जी से बहुत शॉर्ट टर्म हमें गेन्स मिलते हैं, लॉन्ग टर्म में हम परेशान होते हैं। और अगर आपको लगे सामने वाला आपको मैनिपुलेट कर रहा है तो अलर्ट रहें, अवेयर रहें, चौकन्ने रहें, क्योंकि देखिए अगर आपने इस चीज़ को नहीं चेक करके करेक्ट करा तो by the end of the week आपको ऐसे लग सकता है कि उन्होंने आपको यूज़ किया, उन्होंने आपका एडवांटेज उठाया। अब देखिए tarot guidance के लिए होता है, और अगर आप पहले से ही इस रीडिंग को देख रहे हैं तो इसी चीज़ को चेक करके आप इस वाली एनर्जी को अवॉइड कर सकते हैं, यानी कि कोई आपका एडवांटेज उठाए इसको आप अवॉइड कर सकते हैं। देखिए एडवांटेज गंदे सेंस में ही नहीं होता है, कभी-कभी बहुत ही छोटी-छोटी चीज़ों की छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से you know हम सामने वाले को कुछ नहीं कहते हैं, क्योंकि हमारे मन में उनके लिए बहुत प्यार होता है और हम इस चीज़ को रियलाइज़ भी कर रहे होते हैं कि भाई वो कहीं हमारा एडवांटेज उठा रहे हैं, लेकिन हम स्टैंड नहीं लेते हैं और फिर बाद में हमें बड़ी गंदी फीलिंग होती है, उस टाइम नहीं एहसास होता है। तो इन सब चीज़ों को आप चेक करके करेक्ट कर सकते हैं। ओवरऑल देखिए थोड़ा सा कॉन्फिडेंस या तो कम रह रहा है या ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, और अगर इस चीज़ को भी पाएँ तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि ना तो ओवर कॉन्फिडेंस अच्छा होता है और ना ही अंडर कॉन्फिडेंस अच्छा होता है। और ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी एक अवेयरनेस में रहें, थोड़ा सा अलर्ट रहें, आपके आसपास क्या हो रहा है। लोग अगेन मैं कहूँगी आपका एडवांटेज तो नहीं उठाना चाह रहे हैं, या फिर उनके इंटेंशंस मोटिव ठीक है ना, ओवर स्मार्टनेस से या फिर ओवर you know एक क्लेवर तरीके से तो नहीं आपसे चीज़ों को आपके साथ डीलिंग्स कर रहे हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए रिलीज़ का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है जो भी चीज़ आपको सर्व नहीं कर रही है ज़रूर उसको रिलीज़ करें। बहुत ज़्यादा एक क्लिंगी या फिर होल्डिंग ऑन वाली एनर्जीज़ में ना रहें। जितना आप लेटिंग गो वाली एनर्जीज में रहेंगे उतना ही ये वीक आप लोगों के लिए और बेहतर होगा। एंड astrology से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा हो सकता है अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को लेकर इम्पल्सिव हो रहे हैं, जल्दबाजी करें। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि थोड़ा नहीं, ज़्यादा इम्पल्सिव होते हुए दिख रहे हैं। कुछ चीज़ों को बदलना चाह रहे हैं, कुछ चीज़ों में से निकलना चाह रहे हैं, कुछ चीज़ों से आगे बढ़ना चाह रहे हैं और कहीं इसी से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। नटशेल में कुछ चेंजेस आप चाहते हुए दिख रहे हैं और कहीं वो चेंजेस नहीं हो पा रहे हैं या फिर आप नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है तो ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। ज़्यादातर नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं फिजिकल लेवल पे चेंजेस की बात करता है, यानी कि हो सकता है आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, ट्रैवल से रिलेटेड इश्यूज हो रहे हैं, आपके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं। अगर आप you know अपनी कार से या फिर किसी व्हीकल से ट्रैवल कर रहे थे, उस व्हीकल में इश्यूज़ हो रहे हैं। बाय एयर अगर आप ट्रैवल कर रहे थे तो आपकी फ़्लाइट डिले हो रही है। देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं, मैं कह रही हूँ सबके लिए डिफरेंट सिनेरियोज रहेंगे। यहाँ पर मैंने आपको ट्रैवल से रिलेटेड यानी कि फिजिकल लेवल पे चेंजेस से रिलेटेड इश्यूज़ बताए। कुछ के लिए हो सकता है आप जॉब चेंज करना चाह रहे हैं या फिर आपके मन में सोच चल रही है और आपको समझ में नहीं आ रहा कि भाई कैसे आप चेंज करेंगे और इससे रिलेटेड कुछ इश्यूज़ आप महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए चेंज ऑफ लोकेशन या फिर change of office, change of team, change of project, change of partnership तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन पार्टनरशिप से निकलना चाह रहे हैं। एंड येस, किसी चीज़ से आप निकलना चाह रहे हैं जिसमें आप बहुत स्टक महसूस कर रहे थे पीछे और उसमें से आप नहीं निकल पा रहे हैं या फिर नहीं निकल रहे हैं, और यही चीज़ें आपको किसी लेवल पे रेस्टलेसनेस दे सकती हैं, आपको एंग्जाइटी दे सकती हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि जब तक जो भी चीज़ें हम नहीं कर पा रहे होते हैं और उसी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स पे हम फोकस कर रहे होते हैं, वो प्रॉब्लम बढ़ती रहती है, मल्टीप्लाई होती रहती है। और जैसे ही थोड़ा सा पॉज करके हम खुद को बोलते हैं रिलैक्स, ऑल इज़ वेल, सब कुछ ठीक हो जाएगा, ये जो चीज़ मैं चाह रहा हूँ, चाह रही हूँ, ये क्यों नहीं हो रही है, इसका रूट कॉज क्या है, इसका रीज़न क्या है, कैसे मैं इसको सॉल्व कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, कैसे you know इसको अगेन हम सॉल्व कर सकते हैं। तो यकीन मानिए हम हमें उसका सोल्यूशन मिलता है, हम उसे सॉल्व कर पाते हैं और फिर उस चीज़ को बेटर करते हैं, बेटर फील भी करते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों का ख्याल रखें। और देखिए, रेस्टलेस होने से, एंग्शियस होने से कोई भी चीज़ सुधरती नहीं है और ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो कैसे अपने इस मन को आप शांत कर सकते हैं, उस पर भी ज़रूर फोकस करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द सन रिवर्स का कार्ड है। देखिए sun is one of the best cards in tarot और ये कार्ड जब रिवर्स आता है तो भी ब्यूटीफुल पॉजिटिव एनर्जीज की बात करता है। तो पर्सनल फ्रंट इसके हिसाब से काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। लेकिन फिर से कहूँगी रिवर्स है तो जो भी अच्छी चीज़ें हैं उन्हीं से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। जैसे कि you know आपको क्लैरिटी है लेकिन फिर भी आप क्लियर नहीं होना चाह रहे हैं या फिर नहीं हो रहे हैं। और ये ज़्यादातर रिलेशनशिप्स में होता है जहाँ पे हम सामने वाले को इतना प्यार करते हैं ना, हमें पता होता है कि वो गलत कर रहे हैं, गलत कह रहे हैं या फिर हमारे साथ उस तरीके का बिहेवियर नहीं कर रहे हैं। हमें क्लैरिटी है लेकिन हम एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं, हम उनको डिफेंड करते रहते हैं। अगेन ये सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सबके साथ ऐसा हो रहा है। तो देखिए इस तरीके की एनर्जीज यानी कि एक्सेप्टेंस नहीं है, क्लैरिटी है, क्लियर है, लेकिन you know मान नहीं रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि सक्सेस आपको मिल रही है लेकिन मिलते मिलते रह गई, या फिर आपकी सक्सेस थोड़ी सी डिले हो गई। तो यहाँ पे देखिए पॉजिटिव चेंजेस जो पर्सनल फ्रंट में हो सकते हैं वो थोड़े से डिले जब होते हैं तब भी सन का कार्ड रिवर्स आता है। तो इस तरीके की भी एनर्जीज रह सकती हैं। और कहीं एक हैप्पीनेस है, जॉय है, एक्साइटमेंट है, एंथुजियाज्म है, लेकिन साथ ही साथ किसी भी रीज़न की वजह से मिसिंग फीलिंग है। अब देखिए क्योंकि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड रिवर्स है और मैंने अभी आपको कहा कि रेस्टलेसनेस, एंजाइटी किसी लेवल पे आप महसूस कर सकते हैं, तो इसकी वजह से भी हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में चीज़ें अच्छी हैं लेकिन एक मिसिंग फीलिंग आप महसूस करें, क्योंकि देखिए प्रोफेशनल पर्सनल दोनों ही आपस में कनेक्टेड होते हैं। एक फ्रंट में चीज़ें बहुत अच्छी हो रही हों, दूसरे फ्रंट में अगर छोटे मोटे भी इश्यूज हो रहे हों तो हम उस फ्रंट की फ्रंट की अच्छी चीज़ों को भी अच्छे से नहीं इंजॉय कर पाते हैं। तो कुछ के लिए ये भी एक रीज़न रह सकता है। All in all personal front काफ़ी अच्छा हो सकता है, काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, बस छोटे मोटे इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए हीलिंग बिगिंस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है सबसे पहले उसकी हीलिंग पे फोकस करें, क्योंकि देखिए जब तक back back of the end में वो चीज़ आपको बॉदर करती रहेगी आप अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएंगे, तो उसकी हीलिंग पे ज़रूर फोकस करें। एंड astrology से आप लोगों के लिए Leo का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रह सकता है। एक बोर्डम, एक मोनोटनस सी एनर्जीज आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी काम आप कर रहे हैं ना वो आप इतना एंजॉय नहीं कर रहे हैं, एक्साइटमेंट नहीं है, या फिर वो काम इतना एक्साइटिंग नहीं है। और कुछ के लिए इनफैक्ट सभी के लिए ये हो सकता है कि आसपास सब कुछ बहुत बेहतर है, कुछ भी इशू नहीं है, कुछ भी मसला नहीं है, लेकिन वो एक हैप्पीनेस, जॉय आप अपने वर्क में नहीं महसूस कर रहे हैं। अब देखिए जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आप कुछ तो ऐसा करें जिससे कि एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट आप महसूस करें। क्योंकि देखिए जो भी हमारे गोल्स होते हैं, जो भी हमारा मकसद होता है, उनके लिए एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन बहुत ज़रूरी होती है। जब तक ये चीज़ें नहीं होती है ना, हम उतनी एनर्जी के साथ, उतने you know एक फिर से मैं कहूँगी मोटिवेशन तो है ही नहीं, तो फिर गोल और मकसद को नहीं अचीव कर पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड अदरवाइज देखिए फिर से कहूँगी कुछ भी गलत नहीं है, कुछ भी ख़राब नहीं है, लेकिन आप थोड़ा सा मायूस हो रहे हैं, आप जो भी कर रहे हैं उसमें इतना इंटरेस्टेड नहीं रहते हुए दिख रहे हैं, या फिर उसको लेकर इतने ज़्यादा मोटिवेटेड नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं love, relationship, प्यार, मोहब्बत की बात करता है। तो ओवरऑल के लिए देखिए रिलेशनशिप्स पे फोकस कर रहे हैं, रिलेशनशिप्स अहम रह रहे हैं और कहीं अपने लव्ड वंस के साथ ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग और इसी तरीके की चीज़ें पर्सनल फ्रंट में रह सकती हैं। किसी लव्ड वन के साथ पीछे इशू मसला चल रहा था, रिकन्सिलिएशन होता हुआ दिख रहा है और कहीं आप ज़्यादा अपने लव्ड वंस के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, इंटरैक्ट कर रहे हैं, या तो आप उनके घर डिनर पे जा रहे हैं, लंच पे जा रहे हैं, या फिर आप उनको बुला रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं हो रहा तो आप उनके साथ हो सकता है कि किसी रेस्टोरेंट में डिनर, लंच या फिर कॉफ़ी के लिए जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर जो भी मेरे माइंड में आ रहा है मैं कह रही हूँ, नटशेल में मतलब यही है कि लव्ड वंस के साथ आप ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हुए दिख रहे हैं, उनके साथ जो भी आपका तरीका है एंजॉय करने का आप एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, और साथ ही साथ ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी रहती हुई दिख रही है किसी ना किसी लेवल पे। ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए चीज़ें डिफर करेंगी, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस डिफर करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए सीक द ट्रुथ का कार्ड है। बहुत क्लियर मैसेज है, जो भी करें, जो भी कहें, सच से खुद को वाकिफ़ करते हुए कहें, सच से खुद को वाकिफ़ करते हुए करें। यानी कि कितनी बारी होता है ना, हमारे माइंड में एक एजम्पशन होती है, उसी के ही बेसिस पे हम चीज़ों को करना शुरू कर देते हैं, या फिर हम अपने लव्ड वन से या अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कुलीग से you know कहते हैं, तो यहाँ पर ये कार्ड कह रहा है कि जब तक आपको कंप्लीट एक सच ना पता हो, आप किसी भी चीज़ को एक एजम्पशन पे ना डील करें। एंड astrology से आप लोगों के लिए Sagittarius साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड टैरो में कहीं विक्ट्री सक्सेस को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि आप लोगों के लिए इस वीक ये कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जिस तरीके से आप सक्सेस चाह रहे थे, यानी कि आपकी सक्सेस तो मिल रही है, लेकिन अगेन कहूँगी जिस तरीके से आपने एक्सपेक्ट करी थी उस तरीके से नहीं मिल रही है। कुछ को ऐसा लग सकता है कि आप हार गए हैं। अब देखिए मेरे शब्दों को आप थोड़ा सा गौर से सुने, मैंने ये नहीं कहा कि आप हार गए, लेकिन आपको ऐसे लग सकता है कि आप हार गए हैं। इक्का दुक्का के लिए रियल डिफीट भी रह सकती है, यानी कि वाकई में आप हार रहे हैं। अब देखिए वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं होगी, बट येस देखिए उस तरीके से एक विक्ट्री, उस तरीके से एक जीत जिस तरीके से आप डिजर्व करते हैं, आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आपके लिए नहीं रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है अंडर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है एक एरोगेंस वाली भी एनर्जीज हैं। और इन्हीं सब चीज़ों को अगर आप पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि ना तो ओवर कॉन्फिडेंस अच्छा होता है, ना ही अंडर कॉन्फिडेंस, और एरोगेंट एनर्जीज तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती हैं। इन्हीं की वजह से फिर आगे चलकर हम परेशान होते हैं। कुछ लिब्रास के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके अंडर हैं, या फिर अगर आपके साथ भी काम करते हैं, वो आपके पीछे से आपके बारे में बात कर रहे हैं। ये सबके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, बट येस कुछ लिब्रास के लिए ये भी एनर्जीज रह सकती हैं जो आपको स्पेशली किसी भी लेवल पे फॉलो करते हैं, कहीं you know वो आपके लिए बात कर रहे हैं या फिर उतना आपको अप्रिशिएट नहीं कर रहे हैं। एंड येस आपको ये भी लग सकता है कि जितना अप्रिसिएशन, जितना रिकग्निशन आप डिज़र्व करते हैं, आपको मिलना चाहिए, उतना अप्रिसिएशन, उतना रिकग्निशन आपको नहीं मिल रहा है। अब देखिए फिर से कहूँगी ये वीकली रीडिंग है, छोटे मोटे इश्यूज ज़िंदगी है तो चलते ही रहते हैं। जब इनको हम दिल पे लगा लेते हैं और बहुत ज़्यादा इन पे फोकस करने लगते हैं, परेशान होने लगते हैं, तो यही चीज़ें हमारे माइंड में बहुत बड़ी बन जाती हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। और जब हम इस चीज़ के लिए एक एक्सेप्टेंस लेकर आते हैं कि भाई पार्ट एंड पार्सल है, कभी हमें बहुत अप्रिसिएशन मिलेगी, कभी नहीं मिलेगी, कभी लोग हमें you know बहुत एक जिसे बोलते हैं ना डेडिकेशन के साथ फॉलो करेंगे या फिर हमारी हर चीज़ को रिकग्नाइज करेंगे, एफर्ट को रिकग्नाइज करेंगे, कभी नहीं भी करेंगे। तो फिर से कहूँगी, जब इस चीज़ की एक, एक जब इस चीज़ की एक एक्सेप्ट एक्सेप्टेंस रहती है, सॉरी वर्ड्स अटक रहे हैं, तो जब इस चीज़ की एक एक्सेप्टेंस रहती है तब फिर हम उतना परेशान नहीं होते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है। ये कार्ड कहता है कि जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है उस पर आप उतना फोकस नहीं करना चाह रहे हैं, आप लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाना चाह रहे हैं। फ्यूचर आपके लिए एक you know priority रहता हुआ दिख रहा है या फिर उसको आप प्रेफरेंस दे, देना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं ऐसा आप कर नहीं पा रहे हैं। यानी कि जो भी अभी हो रहा है वो इतना आपकी अटेंशन चाह रहा है, सिचुएशन, सर्कमस्टेंस, कि आप फ्यूचर के गोल्स नहीं बना पा रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी चीज़ का इंतज़ार आपको रह रहा है। अब देखिए, ये इंतज़ार फिर से कहूँगी सबके लिए डिफ़र करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए किसी ईमेल, फ़ोन कॉल, मैसेज का इंतज़ार रह सकता है, कुछ के लिए किसी इंसान का इंतज़ार रह सकता है, कुछ के लिए सही समय का इंतज़ार रह सकता है। कितनी बारी होता है ना, हमें लगता है कि सही समय आएगा ना तभी ये बात हम उनको कहेंगे या फिर तभी हम ये काम करेंगे। तो इस तरीके से सही समय यानी कि राइट टाइम का वेट कर रहे हैं और कहीं ये इंतज़ार थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटिंग हो रहा है या फिर you know आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है। अब फिर से देखिए, जनरल रीडिंग है, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगी, बट येस इसी के अराउंड पर्सनल फ्रंट में चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए वेल डिजर्व्ड रिवॉर्ड का कार्ड है। अब देखिए, ये गाइडेंस किसी भी फ्रंट के लिए हो सकती है, प्रोफेशनल, पर्सनल, लेकिन ज़्यादा मुझे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही है क्योंकि अभी मैंने आपको बताया प्रोफेशनल फ्रंट में जो एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन चाह रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि आपको नहीं मिल रही है। और यहाँ पे भी देखिए वेल डिजर्व्ड रिवॉर्ड का कार्ड इसी चीज़ को कंफर्म करता है। आपको ऐसा लग रहा है कि भाई ये तो एक रिवॉर्ड हम कह सकते हैं। अब रिवॉर्ड किसी भी फॉर्म में हो सकता है, प्रमोशन भी हो सकती है, जैसे अभी मैंने बताया आपको, अप्रिसिएशन, रिकग्निशन भी हो सकती है। तो जो भी रिवॉर्ड आप डिज़र्व करते हैं, हो सकता है वो थोड़ा सा डिले हो रहा है, तो थोड़ी सी पेशेंस रखें, आप परेशान ना हो। अगर आप डिज़र्व करते हैं तो ज़रूर आपको मिलेगा, इस वीक नहीं मिला तो आगे चलकर मिलेगा। एंड astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ कप्स और ये कार्ड कहीं विश कम ट्रू की बात करता है, कहीं you know happiness, joy, satisfaction, eating, drinking, merry making की भी बात करता है। क्योंकि आप लोगों के लिए ये कार्ड इस वीक रिवर्स है, तो यही सब चीज़ें किसी ना किसी लेवल पे रहती हुई तो दिख रही हैं, लेकिन इन्हीं से ही रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रह सकते हैं। जैसे कि you know कोई आपकी विश है, कोई आपकी डिज़ायर है, आपको लग रहा था कि इस वीक पूरी हो जाएगी, इस वीक पूरी नहीं हो रही है, तो देखिए थोड़े बहुत डिले तो हो ही जाते हैं। इस चीज़ को लेकर आप परेशान ना हो। और देखिए अदरवाइज भी ये कार्ड कहीं हैप्पीनेस, जॉय की बात करता है, तो वो तो प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है, साथ ही साथ मिसिंग फीलिंग भी रह सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि अपनी विश, अपनी डिज़ायर को मैनिफेस्ट करने के लिए आप you know जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स ले, ले सकते हैं वो ले रहे हैं। और जब हम अपनी विश, अपनी डिज़ायर को मैनिफेस्ट करने के लिए वर्क कर रहे होते हैं, वो भी हमें बहुत एक हैप्पीनेस, जॉय देती है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि जो भी काम आप कर रहे हैं उसको आप बहुत इंजॉय कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपका बॉन्ड अच्छा हो रहा है, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग हो रही है। कितनी बारी होता है ना कि हमारी प्रोफेशनल मीटिंग्स किसी रेस्टोरेंट में होती हैं, कॉफ़ी हाउस में होती हैं, तो कहीं you know हम काम भी कर रहे होते हैं, साथ ही साथ एंजॉय भी कर रहे होते हैं। तो इसी तरीके की एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहते हुए दिख रही हैं। इस वीक जो भी हैप्पीनेस, जॉय है, साथ ही साथ फिर से कहूँगी मिसिंग फीलिंग भी है, वो कहीं मनी, पैसे की वजह से नहीं रहती हुई दिख रही है, क्योंकि आप अपने काम को एंजॉय कर रहे हैं उसकी वजह से रह सकती है। आपकी कोई विश, कोई डिज़ायर पूरी हो सकती है, या फिर कैसे पूरी हुए उस पर वर्क कर रहे हैं उसकी वजह से रहती हुई दिख रही है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी, पैसे से रिलेटेड गेन फ़ायदा नहीं होगा, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन आपकी हैप्पीनेस, आपकी जॉय का रीज़न कहीं मनी, पैसा नहीं रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द एम्प्रेस रिवर्स का कार्ड है। अब देखिए एम्प्रेस का कार्ड कहीं कंफर्ट की बात करता है, लग्जरी की बात करता है, किसी इंसान की तरफ से जो कि बहुत मदरली you know उनका नेचर है, मदरली उनकी एनर्जीज हैं, उनकी तरफ से एक केयर, अफेक्शन भी मिलने की बात करता है। क्योंकि आप लोगों के लिए द एम्प्रेस का कार्ड भी रिवर्स है, या तो आपको बहुत ज़्यादा ही love, केयर, कंफर्ट उनकी तरफ से मिल रहा है, या फिर जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, चाह रहे थे, उतना love केयर आपको उनकी तरफ से नहीं मिल रहा है। ऑल इन ऑल देखिए कंफर्ट, लग्जरी, love, केयर, ये एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन इसी से ही रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज भी रह सकते हैं। अब ये जनरल रीडिंग है, सबकी डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस होंगी, तो आप ही बेहतर समझ पाएंगे स्कॉर्पियोज कि कंफर्ट, लग्जरी, love, केयर है तो लेकिन किस तरीके के इश्यूज मसले इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड रह रहे हैं। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, इस वीक आप किसी भी लेवल पे उसका आउटकम, उसके पॉजिटिव रिजल्ट को एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो वो एक पॉजिटिव आउटकम, वो एक पॉजिटिव रिजल्ट थोड़ा सा डिले हो सकता है। तो ऑल इन ऑल देखिए ये पूरा ही वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन साथ ही साथ इन्हीं सब चीज़ों से यानी कि अच्छी चीज़ों से रिलेटेड बहुत ही हल्के फुल्के इश्यूज मसले भी रह सकते हैं। और देखिए जब तक अच्छी चीज़ें हो रही हैं तब तक सब कुछ बेहतर है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए रिफ्यूजिंग टू सी का कार्ड है। तो देखिए बहुत सारी चीज़ें आप देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। इससे क्या होता है कि उस टाइम तो हम बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड कर लेते हैं, लेकिन बैक एंड पे यही इशू मसले फिर एकुमुलेट होना शुरू कर देते हैं और एक टाइम ये इतने बड़े हो जाते हैं कि हम चाह कर भी इनको नहीं इग्नोर कर पाते हैं, चाह कर भी नहीं इनको अवॉइड कर पाते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं क्योंकि ये इतने बड़े हो चुके होते हैं कि हमें समझ में ही नहीं आता कि कैसे हम इनको डील करें। एक इंग्लिश में कहावत है, stitch in time saves nine. तो ये इशू मसले जब बहुत छोटे होते हैं ना, उसी टाइम हम इनको डील कर लेते हैं। यकीन मानिए उस टाइम थोड़ा सा हमें you know परेशानी होती है, लेकिन लॉन्ग रन के लिए हम अपनी लाइफ को आसान कर लेते हैं और उन इश्यूज़ मसलों को हम वहीं पर ही ख़त्म कर देते हैं, बड़ा होने से रोक लेते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड astrology से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप कितना रेजोनेट कर पाए और इस रीडिंग से आप कितना कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स। और देखिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव करने की बात करता है। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि जो भी आप कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपको एक स्मूथ गोइंग नहीं मिलेगी। अब ये कार्ड रिवर्स है तो यही चीज़ें आपको किसी लेवल पे बॉदर कर सकती हैं। सबसे पहली बात तो देखिए अगेन मैं कहूँगी जो काम आप कर रहे हैं उसमें चैलेंजेस आ रहे हैं, छोटे मोटे इश्यूज मसले आ रहे हैं। अब ऐसे में आप घबरा गए, आपने गिव अप कर दिया तो फिर आप परेशान होंगे, क्योंकि जैसे कि मैंने अभी आपको बताया ये कार्ड इनफैक्ट विक्ट्री की बात करता है, सक्सेस की बात करता है, लेकिन with extra effort, with extra initiative, with extra actions. तो अब फिर से कहूँगी अगर आप घबरा गए तो फिर मैं कुछ नहीं कह सकती हूँ, लेकिन अगर आपने गिव अप नहीं किया, विल पावर डिटर्मिनेशन के साथ बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली चीज़ों को डील किया, तो आपको वो सक्सेस, वो विक्ट्री ज़रूर मिलेगी जो आप डिज़र्व करते हैं, जो आप चाहते हैं। इनफैक्ट देखिए इस कार्ड का एक मतलब ये भी है, जो डर गया सो मर गया, और डर के आगे ही जीत है।
तो इन चीज़ों को अगर आप माइंड में रखेंगे, इन चीज़ों को फॉलो करेंगे, आप डरेंगे नहीं, घबराएंगे नहीं और अपने मन में अगर ठान लेंगे कि भाई जो भी हो मुझे तो ये काम करना ही करना है, मुझे तो इस चीज़ को अचीव करना ही करना है, यकीन मानिए आप अचीव कर लेंगे। लेकिन ज़्यादा चांसेस मुझे दिख रहे हैं Sagittarius कि आप घबरा गए और आपने गिव अप कर दिया। अब देखिए ऐसी एनर्जीज़ में तो कोई भी सक्सेस को नहीं पा सकता है या फिर अपने गोल मकसद को नहीं अचीव कर सकता है। तो इन्हीं चीज़ों का ख्याल रखें, ये वीक आपका अच्छा जाएगा क्योंकि tarot guidance के लिए होता है और पहले से ही अगर आप ये रीडिंग देख रहे हैं, गाइडेंस लेके आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है पीछे हो सकता है किसी चीज़ को लेकर आप बहुत परेशान हो रहे थे, बहुत ज़्यादा एक you know restrictions, limitations आप महसूस कर रहे थे, यानी कि बंधा हुआ महसूस कर रहे थे। आपको ऐसे लग रहा था कि बस कुछ दिख ही नहीं रहा, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा, एक कन्फ्यूजन हो रही थी और कन्फ्यूजन के साथ साथ कहीं रेस्टलेसनेस भी हो रही थी। तो इस वीक कहीं आप इन्हीं एनर्जीज में से बाहर निकलना चाह रहे हैं या फिर सिचुएशन सर्कमस्टेंसेस ऐसे आ रहे हैं कि इन्हीं एनर्जीज से आप बाहर निकल रहे हैं। अब देखिए पूरी तरीके से आप 100% नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं क्योंकि हम सब लोगों के पास कोई ऑन ऑफ का बटन नहीं है जिसको हमने you know of किया और टेंशन एंजाइटी ख़त्म और ऑन किया और अच्छी और ब्यूटीफुल चीज़ें आ गई, ऐसा तो होता नहीं है। जब हम एक फेज से, जब हम एक एनर्जी से गुजर रहे होते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगता है उसमें से बाहर निकलने में और कम्प्लीटली एक रिलैक्सेशन या फिर एक पीस महसूस करने में। तो ये वीक उस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं जहाँ पे अगेन जो भी चीज़ें बॉदर कर रही थी, जिन चीज़ों को लेकर कंफ्यूज महसूस कर रहे थे, हेल्पलेस होपलेस महसूस कर रहे थे, उनमें से आप बाहर निकल रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं you know 100% आप नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं, अभी 100% एक हैप्पीनेस जॉय नहीं महसूस कर रहे हैं। बट येस, आप अगर उन चीज़ों में से बाहर निकल जाएंगे तो धीरे-धीरे आप ज़रूर उस चीज़ को भी अचीव कर पाएंगे या करेंगे। तो ऑल इन ऑल देखिए पर्सनल फ्रंट में चीज़ें जो पहले थीं, जो अगेन आपको परेशान कर रही थी, उनसे बेहतर होता हुआ दिख रहा है। तो फिर से पूरी तरीके से बेहतर नहीं हो रहा, लेकिन जब हम उन चीज़ों से निकल रहे होते हैं तो वो भी कहीं हमें किसी लेवल पर एक सुकून दे रही होती हैं कि चलो भाई अब फाइनली हम एक दिन निकल जाएंगे या हम जल्दी निकल जाएंगे और चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। और प्रोफेशनल में मैंने आपको बताया आपके ऊपर डिपेंड करेगा कैसा जाएगा। अगर आप डरेंगे नहीं और गिव अप नहीं करेंगे, बहुत बोल्डली करेजसली चीज़ों को डील करेंगे तो अच्छा जाएगा, नहीं तो ख़राब जा सकता है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए love अबाउंड अबाउंड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि नई शुरुआत इस वीक किसी भी फ्रंट में हो सकती है जो एक हैप्पीनेस, एक जॉय ला सकती है। लेकिन देखिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है हम उस फ्रेम ऑफ माइंड में रहें।
हम थोड़ा सा पॉजिटिविटी के साथ चीज़ों को देखें। कितनी बारी हमारी लाइफ में सब कुछ अच्छा होता है, लेकिन फिर भी हम उन चीज़ों को एंजॉय नहीं कर पाते हैं और उसका सिर्फ एकमात्र रीज़न होता है कि हमारा स्टेट ऑफ माइंड नहीं होता है। दस चीज़ें अच्छी हैं लेकिन एक चीज़ जो अच्छी नहीं है ना, उस पर इतना फोकस करते हैं, इतना क्रिप करते हैं कि बाकी दस चीज़ों को भी नहीं एंजॉय कर पाते हैं। तो फिर से इन जनरल का कार्ड कहता है कि एक नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे इस वीक हो रही है जो आपके लिए बहुत हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन लेकर आएगी। लेकिन मैं आपको कहूँगी कि जब तक आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं होंगे, इस नई बिगनिंग को आप ना तो देख पाएंगे और ना ही इंजॉय कर पाएंगे। तो उस फ्रेम ऑफ माइंड को लाना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ सोर्ड्स। सबसे पहली चीज़, पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड इमेच्योर एनर्जीज की बात करता है और इस वीक कुछ ऐसा ही स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में ब्रॉडर लेवल के लिए रह सकता है। तो यहाँ पे देखिए पेज ऑफ सोर्ड्स के कार्ड के हिसाब से आपके लिए पहली एडवाइस यही होगी कि कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस जब तक कि आप श्योर ना हो या फिर कोई भी एक्सपीरियंशियल इंसान जिनको आप बहुत ट्रस्ट करते हैं उनसे बात ना कर लें, डिस्कस ना कर लें, तब तक ना करें। और दूसरी बात, माइनर इरिटेशन, माइनर फ्रस्ट्रेशन रह सकती है। आप चीज़ों को लेकर बहुत क्यूरियस हो सकते हैं, हो सकता है लिटरली आप किसी इंसान को या किसी चीज़ के डीप में जा रहे हैं, उनको स्पाई कर रहे हैं, उनके बारे में और जानना चाह रहे हैं। आपका कम्युनिकेशन ब्लंट और स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है और अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। हालांकि देखिए ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होता है, लेकिन इन द प्रोसेस जब हम थोड़ा सा टॉन्टिंग वे में बात करते हैं, सरकास्टिक तरीके से बात करते हैं या फिर कुछ ऐसे शब्द यूज़ कर लेते हैं जो सामने वाले को हर्ट हो जाए, तो फिर उस टाइम हम नहीं उस चीज़ को रियलाइज़ कर पाते हैं, लेकिन इसी की वजह से बाद में इश्यूज मसले होते हैं। तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। किसी मैसेज, फ़ोन कॉल, ईमेल का अगर वेट कर रहे हैं, डिले हो सकता है और अगर मिल भी गया तो वो एक हैप्पीनेस, जॉय नहीं देता हुआ दिख रहा है। टेक्निकल वर्क आप इस वीक ज़्यादा कर सकते हैं और कहीं माइंड से रिलेटेड काम आपके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि फिजिकल वर्क से ज़्यादा एक मेंटल वर्क इस वीक आप लोगों के लिए रह सकता है। लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, हो सकता है किसी चीज़ को लेकर पीछे कंफ्यूज हो रहे थे तो इस वीक क्लैरिटी लाने पे फोकस है और अगर ऐसा नहीं कर रहे हैं तो पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड यही कहता है कि कंफ्यूज होके कोई भी काम करेंगे तो पॉजिटिव आउटकम नहीं मिलेगा। फर्स्ट स्टेप इज क्लैरिटी लेकर आए।
और लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं वो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मुझे लगता है प्रोफेशनल फ्रंट में हमें थोड़ा सा ज़्यादा लॉजिकल होना चाहिए, लेकिन इस चीज़ का भी ख्याल रखें कि मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए पेज ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए पेजेस के कार्ड्स हैं और दोनों ही फ्रंट्स में आपकी कैप्रिकॉन्स इमेच्योर एनर्जीज रह सकती हैं। और देखिए दोनों ही फ्रंट्स में इस चीज़ का ख्याल रखें। फिर से रिपीट करूँगी कि कोई भी बड़ा एक्शन इनिशिएटिव्स जब तक श्योर ना हो ना लें, या फिर अगर आप नहीं श्योर हैं तो किसी एक्सपीरियंशियल इंसान जिनको आप बहुत ट्रस्ट करते हैं उनसे बात करे बगैर ना लें। पर्सनल फ्रंट में आप थोड़े ज़्यादा सेंसिटिव हो सकते हैं, आप थोड़े से ज़्यादा इमोशनल हो सकते हैं, थोड़ा सा you know demanding हो सकते हैं अपने लव्ड वन से कि भाई वो आपको अटेंशन दें, वो आपको एक्स्ट्रा प्यार, एक्स्ट्रा love, एक्स्ट्रा केयर दें। और कहीं छोटी-छोटी बातें आपको हर्ट कर सकती हैं, छोटी-छोटी सी बातों को आप दिल पे लगा सकते हैं, काफ़ी सेंसिटिव होते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ Capricorn तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि इन्हीं चीज़ों की वजह से फिर हमारे relationship भी ख़राब होते हैं जब हम ज़्यादा डिमांडिंग हो जाते हैं उनके love के लिए या फिर उनकी अटेंशन के लिए या you know उनकी तरफ से किसी भी चीज़ के लिए। और किसी मैसेज, ईमेल, फ़ोन कॉल का वेट कर रहे हैं, इनविटेशन का वेट कर रहे हैं, तो डिले हो सकता है, नहीं मिल सकता है, या फिर अगर मिल भी रहा है तो जिस तरीके से आपने एक्सपेक्ट किया था उस तरीके से नहीं मिल रहा है, आप थोड़ा सा इमोशनल हो रहे हैं। ओवरऑल देखिए कुछ भी ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है। पेजेस के कार्ड्स हैं तो सबसे पहली चीज़, जैसे कि मैंने अभी आपको बहुत क्लियरली बताया कि मैच्योरिटी से हर चीज़ को डील करें। अगर बचकाना, इमेच्योर एटीट्यूड किसी भी चीज़ के लिए आप पाएँ तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। एंड यस देखिए कुछ कैप्रिकॉन्स के लिए ये भी हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में या पर्सनल फ्रंट में कोई बच्चा है या फिर कोई इमेच्योर इंसान है जिनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, ज़्यादा बातचीत हो रही है और उनकी वजह से ये सब इश्यूज आप फेस कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ओपन अप का कार्ड है और बहुत ही क्लियर मैसेज है। किसी चीज़ को लेकर बहुत रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं, थोड़े से फ्लेक्सिबल हों और थोड़ा सा ना खुल के अपनी फीलिंग्स, इमोशंस जो भी आपके माइंड में है उसको एक्सप्रेस भी करें, क्योंकि अगर आप बहुत अपने आप को क्लोज़ करेंगे लोगों के आइडियाज़ के लिए या फिर you know लोगों से या किसी सिचुएशन से, तो उस टाइम तो आप उस चीज़ को अवॉइड कर देंगे, लेकिन आगे चल के प्रॉब्लम होगी। और यहाँ पर देखिए जैसे मैंने अभी आपको बताया कि कोई चीज़ अगर आपके मन में भी है तो आप खुल के एक्सप्रेस करें।
एंड astrology से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस week, in fact yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Capricorn आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द लवर्स रिवर्स, और ये कार्ड टैरो में रिलेशनशिप्स को रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि आप लोगों के लिए ये कार्ड इस वीक रिवर्स है तो कहीं रिलेशनशिप्स में कुछ इश्यूज मसले रह सकते हैं। अब ये जनरल रीडिंग है तो ये रिलेशनशिप सब एक्वेरियस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए आपके बॉस के साथ हो सकता है, कुछ के लिए आपके कुलीग कोवर्कर के साथ हो सकता है, कुछ के लिए एम्प्लॉय के साथ हो सकता है, कुछ के लिए कोई खास इंसान के साथ हो सकता है जो किसी भी तरीके से आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कनेक्टेड हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। और देखिए अगेन इशू मसला भी सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ये कार्ड कहता है मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है या फिर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है और एक दूरी आप दोनों के बीच में आ रही है। स्पेशली अगर आप पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं या फिर you know team में काम कर रहे हैं, तो फिर से मैं कहूँगी कुछ इश्यूज मसले लोगों के साथ जिनके साथ आप काम करते हैं या फिर से डायरेक्टली इनडायरेक्टली कनेक्टेड हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, कुछ इश्यूज मसले रह सकते हैं। और जैसे कि मैंने अभी कहा कि सबके लिए मसले डिफर करेंगे, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए मिसअंडरस्टैंडिंग, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए tarot guidance के लिए होता है। इस रीडिंग को अगर आप पहले से ही देख रहे हैं तो इस चीज़ का ख्याल रख के आप इस मिसअंडरस्टैंडिंग, इस डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की वजह से जो आपका relationship में इशू हो रहा है उसको अवॉइड कर सकते हैं। दूसरी बात, ये कार्ड कहीं डिसीजन चॉइस की भी बात करता है, तो हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है, आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या चूज़ करें, क्या डिसीजन लें। और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, मेक श्योर जो आपका हार्ट कहता है, जो आपका दिल कहता है, आप उसी को ही चूज़ करें। यानी कि डिसीजन और चॉइस के लिए खासकर इस वीक आपने अपने दिल की ज़्यादा सुननी है, बहुत ज़्यादा लॉजिक नहीं लगाना। हालांकि मैं हमेशा कहती हूँ कि प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा सा लॉजिक ज़्यादा हो तो ज़्यादा बेहतर रहता है, लेकिन इस वीक आपने थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को समझना है, अगेन उस चीज़ को चूज़ करना है जिसके लिए आप बहुत पैशनेट हैं, जिसको आप इंजॉय करते हैं, जिसको आप love करते हैं। इन नटशेल थोड़ा सा आप दिल की ज़रूर सुनें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए जजमेंट का कार्ड है। सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि किसी को कॉल बहुत टाइम से करना चाह रहे थे या फिर किसी की कॉल का वेट कर रहे थे, तो इस वीक या तो आप उनको वाक या तो आप उनको कॉल कर रहे हैं लिटरली, या फिर उनका कॉल आपको आ रहा है। थोड़े से जजमेंटल, थोड़े से क्रिटिकल आप चीज़ों को लेकर हो सकते हैं, या फिर कोई इंसान आपके पर्सनल फ्रंट में आपको लेकर क्रिटिकल और जजमेंटल हो रहे हैं। ओवरऑल ये कार्ड कहीं एंडिंग बिगनिंग की बात करता है, तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एंडिंग बिगनिंग आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकती है।
और देखिए अगर हम गाइडेंस एडवाइस इस कार्ड के हिसाब से देखें तो ये कार्ड यही कहता है कि जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, आउटडेटेड हैं, पुरानी हो गई हैं, जितनी जल्दी आप उनको एंड करके जो भी नई चीज़ें आपकी लाइफ में आने के लिए उतावली हैं, विलिंग हैं, या फिर जो भी नई चीज़ें आप चाह रहे हैं लेकिन कंफर्ट जोन की वजह से आप नहीं उनको परस्यू कर रहे हैं, उनको परस्यू करें, नई चीज़ों को वेलकम करें और ऐसा करेंगे ये वीक आपका और अच्छा जाएगा। ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए ये कार्ड चेंजेस की बात करता है और फ्रेश बिगनिंग की बात करता है, तो किसी भी लेवल पे चेंजेस हो सकते हैं और एक फ्रेश बिगनिंग हो सकती है। कुछ के लिए हो सकता है आप लाना चाह रहे हैं, आप करना चाह रहे हैं, और अगर ऐसा आप कर रहे हैं तो बिल्कुल ठीक है। आप यूनिवर्स जो भी आपके साथ आपके लिए चाहते हैं उन उनकी एनर्जीज़ के साथ अलाइन हैं। तो all in all personal front से रिलेटेड ये वीक ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में आपके ऊपर डिपेंड करेगा क्योंकि lovers is a positive card, लेकिन इस वीक रिवर्स है। तो अगर आप अपने रिलेशनशिप्स को मेंटेन करके चलेंगे, थोड़े से कॉशियस रहेंगे खासकर रिलेशनशिप्स में, तो इस वीक को आप प्रोफेशनल फ्रंट में भी बेहतर करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए हील का कार्ड है और ये कार्ड कहता है जो भी चीज़ अगेन आपको बांध रही है, I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं, इस कार्ड में जो फिगर हैं उनको जो भी चेनों ने बांधा हुआ था वो टूट रही हैं। तो अगेन देखिए जो भी चीज़ आपको बांध रही है उसको तोड़कर जो आप चाहते हैं उसको परस्यू करेंगे तो इस वीक को आप और बेहतर करेंगे। और कहीं पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज भी इसी चीज़ को लेकर इंडिकेशन दे रही हैं, तो इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि कितना आप रेजोनेट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है three of swords. I know ये कार्ड देखने में बड़ा भयानक लगता है, रेड कलर का दिल है, उसमें तीन तलवारें हैं, बट आपको डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सबसे पहली चीज़ ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है और वीकली रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। ये कार्ड सिर्फ यही कहता है कि इस वीक आपके हिसाब से हो सकता है चीज़ें ना रहें। और अब मुझे ये बताएं पाइसेस कि कभी ऐसा हो सकता है कि हमेशा ही हमारे हिसाब से चीज़ें हों, कभी ना कभी तो हमारे हिसाब से नहीं भी होंगी। अब देखिए जो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं उनको आप अपने मन में कितना बड़ा बनाते हैं, कितना उनको लेकर नेगेटिव एनर्जी देते हैं, वही डिटरमिन करेगा कि ये वीक आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। तो सबसे पहली चीज़ बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस इस वीक किसी भी सिचुएशन, किसी भी इंसान, किसी भी चीज़ से ना रखें। अगर आप एक एक्सेप्टेंस वाली एनर्जी में रहेंगे, भाई ये काम बन गया तो भी ठीक है, नहीं बना तो भी ठीक है, सामने वाले ने अगर पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया तो, तो भी ठीक है, नहीं दिया तो भी ठीक है, क्योंकि ये एंड ऑफ द वर्ल्ड नहीं है, ये एंड ऑफ द लाइफ नहीं है। इस वीक हो सकता है अगेन उतनी फेवरेबल सर्कमस्टांसेस ना रहें, उतनी फेवरेबल तरीके से चीज़ें ना हों, बट नया वीक आएगा और नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा, आप तब ट्राई कर सकते हैं। और क्या पता जो चीज़ें आपको इस वीक नहीं मिल रही हैं या फिर आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं, वो कहीं आपके अच्छे के लिए हैं। क्योंकि कहते भी हैं ना, जब हमारे मन की नहीं हो रही होती है तो यूनिवर्स के मन की हो रही होती है, और जब यूनिवर्स के मन की हो रही होती है तो एक्चुअली में बेस्ट हो रहा होता है, बट उस टाइम पे हम नहीं देख पाते हैं, मायूस हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। तो फिर से देखिए, इस वीक थोड़ा सा हर्ट हो सकते हैं, थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, और रीज़न मैंने आपको नटशेल में बता दिया कि जो आपने सोचा हुआ है, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हो सकता है उस तरीके से चीज़ें ना हों। एंड यस, इसी चीज़ को लेकर एक एक्सेप्टेंस रखें और फिर देखेंगे कि ये वीक आपका ठीक ठाक रहा, आप उतना हर्ट नहीं हो रहे हैं, आप उतना परेशान नहीं हो रहे हैं जितना नॉर्मली आप हो जाते हैं, या फिर आप बाकी लोगों से पूछेंगे कि भाई you know अच्छा इस सिचुएशन में आप परेशान नहीं हो रहे हैं। तो कितनी बारी क्या होता है ना कि हम अपने आप को मेंटली इमोशनली बड़ा स्ट्रांग भी बना लेते हैं, तो सामने वाला आके बोल देता है अरे तुम्हें बुरा नहीं लग रहा, तुम परेशान नहीं हो रहे, तो फिर हमें लगता है कि आप परेशान होने की ज़रूरत है। तो you know बाकी लोगों को लग सकता है कि भाई आप उतना परेशान नहीं हो रहे हैं जितना शायद वो होंगे या फिर आपको होना चाहिए, बट दैट्स फाइन. आपने तो इमोशनली मेंटली खुद को स्ट्रांग रखना है, और जब ट्रस्ट में आप ऐसी एनर्जीज में वाइब्रेट करेंगे तो यूनिवर्स से भी बेहतर चीज़ें अट्रैक्ट करेंगे, और जो भी छोटे-मोटे इश्यूज इस वीक रह रहे हैं बहुत ईजीली आप उनको ओवरकम कर लेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द हैंगमैन रिवर्स का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है थोड़ा सा आप स्टक महसूस कर रहे हैं या फिर कोई ऐसी सिचुएशन आ सकती है जिसमें आप स्टक अगेन महसूस कर रहे हैं और उसमें से खुद को बाहर निकाल रहे हैं। तो देखिए इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं, जो फिगर है उनके हाथ बंधे हुए हैं, एक पैर भी बंधा हुआ है। तो जब भी ये कार्ड आता है हम यही कहते हैं आपको ऐसी सी फीलिंग हो सकती है कि भाई बहुत कुछ कहना चाहते हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है आप विलिंगली यानी कि अपनी इच्छा से कुछ कॉम्प्रोमाइजेस, कुछ एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं, एंड विच इज़ फाइन. देखिए ज़िंदगी है ही ब्यूटीफुल कॉम्प्रोमाइज़, लेकिन थोड़ा सा हमें ख्याल रखना चाहिए कि हम इतने भी कॉम्प्रोमाइजेज ना करें कि अपने सेल्फ को भूल जाएं, अपने लिए हेल्दी बाउंड्रीज ना क्रिएट करें या फिर अपने सेल्फ को ही कॉम्प्रोमाइज़ कर दें। तो हमेशा एक फाइन बैलेंस होना चाहिए।
कॉम्प्रोमाइज़ करने में और इन द प्रोसेस खुद को लेकर बहुत ज़्यादा you know मैं कहूँगी निगलेक्ट ना करने में, या you know अपने लिए बहुत हार्ड ना होने में, या अपनी ही डिज़ायर्स, इच्छाओं को बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करने में। और जब हम इस चीज़ का ख्याल रखते हैं, यानी कि थोड़ा सा सामने वाले की, थोड़ा सा अपनी, तो फिर चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से रहती हैं। लेकिन जब हम सिर्फ़ और सिर्फ सामने वाले के हिसाब से चल रहे होते हैं और अपने आप को बिल्कुल भी इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे होते हैं, बिल्कुल भी अपने आप को प्रायोरिटाइज़ नहीं कर रहे होते हैं, तो उस टाइम हम नहीं देख पाते हैं। लेकिन इसी वजह से फिर हम आगे चल के बहुत परेशान होते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा सा आप सामने वाले के हिसाब से चलें और थोड़ा सा अपना भी व्यू पॉइंट या फिर अपनी भी एक बात ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ऑब्जर्व का कार्ड है। तो देखिए नटशेल में ये कार्ड कहता है कि बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स किसी भी चीज़ के लिए ना लें, थोड़ा सा एक बैक सीट लें, थोड़ा सा चीज़ों से विड्रॉ करें और कहते हैं ना कि सुने ज़्यादा कहें कम और चीज़ों को ऑब्जर्व ज़्यादा करें। थोड़ा सा विड्रॉ करके अगेन मैं कहूँगी उनको अच्छे से ऑब्जर्व करें, समझें, उसके बाद ही आप एक्शन इनिशिएटिव्स लें। और नटशेल में देखिए पर्सनल फ्रंट में अगर हम देखें कि कैसा रहेगा तो थोड़े से एडजस्टमेंट्स, कॉम्प्रोमाइजेस आपको करने पड़ सकते हैं। एंड astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आप कितना रेजोनेट कर पाए, कितना इस रीडिंग से कनेक्ट कर पाए।